दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया, जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। नमस्कार, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं Afghanistan के बारे में, एक ऐसा देश जहां से लगातार जो खबरें आ रही हैं वे तमाम लोगों को विचलित कर रही हैं, परेशान कर रही हैं। देश और दुनिया की निगाहें उनके ऊपर हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं प्रबीर पुरकायस्थ, जो संपादक हैं NewsClick के। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे प्रबीर आपसे कि जिस तरह से Afghanistan में जब से अमेरिका की ताकतें वापस गई हैं, फोर्स वापस गई, अचानक ऐसा लगा जैसे ताश का किला था जो ढह गया, जबकि अमरीकी राष्ट्रपति लगातार दावे दूसरे कर रहे थे। बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उन्होंने कहा कि हम लंबे समय तक यहाँ जो अफगानी सरकार चल रही है उसके पूरी फंडिंग है, पूरा सपोर्ट है, उसके पास मिलिट्री है। लेकिन पूरी दुनिया ने देखा कि जिस तरह से तालिबान ने तकरीबन जिस समय हम बात कर रहे हैं पूरे Afghanistan पर अपना आधिपत्य जमा लिया है, आगे की तरफ वो बढ़ रहे हैं। उन्होंने संवाददाता सम्मेलन किया, आगे का अपना एजेंडा साफ रखा। क्या आपको लगता है कि जिस तरह से चीज़ें बदली हैं, हमने भी इंतज़ार किया कि थोड़ी चीज़ें और साफ आ जाएं, उसके बाद एक विस्तृत बातचीत आपसे करें, ये अचानक क्या हुआ? क्या ताश का पत्ता था इससे पहले 20 साल तक जिसमें 2.26 ट्रिलियन डॉलर्स अमरीकी डॉलर उन्होंने खर्च किए, हुआ क्या ये Afghanistan में?
देखिए, पहली बात तो ये है कि अमेरिका यहाँ से सिर्फ 20 साल नहीं है। अमेरिका अगर देखे 76 के बाद से दखल अंदाजी Afghanistan में कर रहा था। 79 के बाद उन्होंने रूस को, Soviet Union को Afghanistan के अंदर एक हिसाब से खींच लाया, क्योंकि मुजाहिदीन जो ताकतें हैं उसको इस वक्त वो फंड करने लगे थे। वो Afghanistan वामपंथियों के हाथ में था उस वक्त, तो इसीलिए ये कहना कि रूस के हाथ में था, ये कह के उन्होंने मुजाहिदीन जो ताकतें हैं तभी से फंड करना शुरू किया था। तो मेरे हिसाब से ये तो 76 के बाद से अभी तक का ये दौर है जिस पे इक्कीस तक, जिस पे इन्होंने लगातार इन्होंने कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ कदम रखने की कोशिश की, वहाँ पर कुछ ना कुछ हरकतें करने की कोशिश की।
2021 जुलाई तक,
उनको लगा था एक बार 91 के बाद कि Soviet Union गिर गया, इसके बाद अब तो काबुल गिर ही जाएगा। पर नजीबुल्लाह की सरकार उसके बावजूद करीब 92, तीन साल Soviet Union वहाँ से वापस चला गया था 89 में।
89 में।
पर तब से 92 तक नजीबुल्लाह की सरकार वहाँ पे बरकरार रही, लड़ाई करती रही। पर जब Soviet Union की फॉल होता है, इसके बाद वहाँ से कोई समर्थन मिलना, पैसा मिलना, खाने के सामग्री मिलना, ये सब बंद हो गया था। तब नजीबुल्लाह उस लड़ाई में हार गए थे।
तब भी तीन साल उन्होंने लड़ाई जारी रखी।
तीन साल अकेला अपने बूते पे अफगानी सेनाओं के साथ तीन साल उन्होंने लड़ाई किया था इस मुजाहिदीन शक्तियों के खिलाफ। इसका तालिबान तो उसके बाद बनता है, उस वक्त मुजाहिदीन शक्तियों के खिलाफ नॉर्दर्न अलायंस था, गुलबुद्दीन हिकमतियार था, ये सब जो नाम आजकल फिर आ रहे हैं, तालिबान का उसमें शिरकत थी, तो सबके खिलाफ उन्होंने लड़ाई कर पाए थे तो तीन साल।
जी।
तो अमेरिका को भी लगा था हमें तीन साल नहीं, कम से कम एक दो साल तो मिल ही जाएगा, तो इतनी इस तरह से हमारी मिट्टी ख़राब नहीं होगी Afghanistan में, कुछ दिन वो संभाल लेंगे, इसके बाद देखी जाएगी क्या होता है।
तो इसी भरोसे पे उन्होंने संवाददाता सम्मेलन किया, प्रेस कॉन्फ्रेंस में बाकायदा बताया भी कि ये पचहत्तर हज़ार हैं, हमारे तीन लाख हैं, सारी सारे आंकड़े रखे अमरीकी राष्ट्रपति ने।
और आंकड़े गलत नहीं है, पर उनकी ज़मीन जो नीचे से खिसक रही थी उनको ये समझ नहीं आ रहा था। क्यों? क्योंकि तालिबान इस वक्त बहुत पहले से ये जितने सारे ग्रुप्स हैं Afghanistan में उनसे बातचीत कर रहा था, अमेरिका जाने वाला है, अमेरिका अगर जाएगा तो ये सरकार आपकी चलेगी नहीं, ये काबुल सरकार चलेगी नहीं, हम ही शक्तिशाली है, हम ही इसमें आएंगे, तो आप अभी से हमारे साथ समझौता करो। दूसरी बात, उनके जो सेनाओं की वो बात कर रहे हैं, इतना ज़्यादा वहाँ पर हरामखोरी थी कह सकते हैं कि पैसा नीचे तक पहुँचता नहीं था, ऊपर के लोग ही खा जाते थे, तो बहुतों को तो तनख्वाह ही नहीं मिल रहा था
मतलब जो ये अफगान फोर्सेस थी उनमें।
उनमें तो तनख्वाह मिलना जो है वो भी मुश्किल था बहुतों की। उन्होंने साफ कहा है कि तीन महीने से हमारे हमारे पास तनख्वाह नहीं पहुंच रहा है, क्योंकि बीच की जो शक्तियाँ थी अमेरिका और इन सेनाओं के बीच में, उनको लगता था अमेरिका जाएगा हम पैसा लेके भाग जाएंगे। ऊपर की जो नेतृत्व है, सामरिक नेतृत्व कहे, राजनीतिक नेतृत्व का एक बहुत बड़ा हिस्सा भागने वाला था, तय कर लिया था, लड़ने के लिए कोई उसकी कमिटमेंट नहीं थी, पैसों को प्रति कमिटमेंट थी। तो तालिबान लगता है नीचे से बातचीत कर रहा था, इनके लिए आप क्यों जान गंवाना चाहते हो। और बिरादरी बात तो है ही Afghanistan में, एक भाई इधर है तो दूसरा भाई इधर है, ये भी होता है। इसके साथ साथ चीन, रशिया, ईरान और जो वहाँ के सेंट्रल एशिया के जो उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान जो कि लगवा इलाका है Afghanistan सीमाएं मिलती है, उन्होंने भी तय कर लिया था अमेरिका जाने के बाद हमें तालिबान के साथ बातचीत तो करना पड़ेगा ही, तो अभी से क्यों नहीं बातचीत करें।
जिनकी सीमाएं मिल रही हैं।
और उसके रूस ने पहलकदमी की थी, ये पूरा इसका एक प्रक्रिया चल रहा था। तो इन्होंने तैयारी कर लिया था कि पोस्ट अमेरिका हमको क्या करना है, और इसीलिए तालिबान इस वक्त लगता तो है कि ये पहले से सेनाओं को बोल चुका था, उनके साथ संबंध बना चुका था। जब इन्होंने एडवांस शुरू किया 10-15 दिन पहले ही आप देखें ताश के पत्ते की तरह गिरे,
जी जी, मतलब हाँ बिल्कुल ताश के पत्ते की तरह, और कहीं संघर्ष नहीं हुआ, कहीं संघर्ष, हाँ ज्यादातर जगहों पे, हाँ जी।
कहीं से ज़्यादातर जगहों पे जगहों पे संघर्ष नहीं हुआ, उन्होंने आत्मसमर्पण कर दी। तो पूरी बातचीत तैयारी लगता है पहले से थी, जिसकी हवा अमेरिका को, अमेरिका में, अमेरिका के पास नहीं था। दूसरी बात है,
पर इतना तगड़ा इंटेलिजेंस दुनिया भर में वो जासूसी कराने वाला देश, उसको कब्जे में, मतलब उसका आक्रमण करने का भी इतिहास बहुत पुराना है, आ, उसको ज़रा भी भनक नहीं मिली, क्योंकि ये तो बहुत ही ख़राब सिचुएशन हुई, स्थिति हुई कि अमरीकी राष्ट्रपति कुछ दावा कर रहे हैं और उसके बाद दो तीन दिन के अंदर, मतलब महज कुछ ही दिन में पूरी की पूरी स्थिति बदल जाती है। तो क्या आपको लगता है कि आकलन नहीं था या वो एक फेस सेविंग अपना दिखाना चाहते थे?
देखिए अब वो क्या करना चाहते थे तो वही जाने, कितना खबर उनके पास था वो अलग बात है, पर यह बात तो सही है कि जिस रफ्तार से गिरी वो उस रफ्तार से गिरने की उनकी ख्वाहिश, अंदेशा नहीं था, ये साफ है। वो लगते थे उनको कि शायद फेस सेविंग जिसे कहते हैं वो कर लेंगे, निकल जाएंगे, इसके बाद गिरेगा, तब कह सकते थे अफगान वाले बड़े निकम्मे हैं।
एक बहुत बड़ा सवाल जो इस समय सारी दुनिया के सामने है और हमारे सामने भी है, क्योंकि 96 में भी हमने तालिबान देखा, जिस तरह से वहाँ पे उन्होंने कहर बरपा किया महिलाओं पर और तमाम जो ह्यूमन राइट्स हैं उनको सिरे से नकारा, ख़त्म किया। तालिबान बदला है क्या या बदल सकता है क्या?
हाँ, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है। ये कहना कि तालिबान वही तालिबान है, ये भी सही नहीं होगा शायद। ये कहना तालिबान बदल गया है, ये भी सही नहीं है इस वक्त। तो तालिबान क्या स्वरूप लेगा वो हमको देखना पड़ेगा। अंदरूनी स्वरूप उसका क्या होगा, बाहरी स्वरूप क्या होगा, क्योंकि सऊदी अरेबिया जिस बर्बरता से देश चलाती है उसके बारे में कोई किसी की चिंता नहीं है। यमनियों को मारते हैं तो लोगों की उसमें भी चिंता नहीं है। पैसा जाता है अमेरिका के पास, ब्रिटेन के पास, हवाई जहाज़ें अस्त्र खरीदने के लिए, उसमें लोग खुश हैं। तो ये जो चीज़ें हैं कि अंदरूनी और बाहरी उसका फेस जो है क्या होगा वो हमको देखना पड़ेगा। एक बात साफ है कि इस वक्त उनके पास चैलेंज दूसरी किस्म की है। पहले तो देश चलानी है। अब तालिबान को एक तो समझ में आ गया इतने साल के बाद कि देश चलाना जो है सिर्फ भाषण देने से नहीं होता, उसके लिए बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ती है और वो करने की काबिलियत उसमें है या नहीं, उनमें एक प्रश्न चिन्ह उनमें भी मेरा ख्याल से है। तो उस इस वक्त पैसे की ज़रूरत है, क्योंकि इस वक्त Afghanistan के पास आमदनी करने के लिए, ख़रीदने के लिए चीज़ें पैसे नहीं। तो इसीलिए इस वक्त मुझे लगता है वो चाहते हैं कि जो अंदरूनी पुराने शक्तियां हैं उनको सबको बाहर न करके उनके साथ बैठ के कुछ समझौता करे, तो सो कॉल्ड एक इंतरिम सरकार बनाए जिसकी कुछ लेजिटिमेसी हो, चीज़ों को नॉर्मलाइज करे। तो उनका मेरे ख्याल से इस वक्त फोकस है नॉर्मलाइज कैसे करे।
जो संवाददाता सम्मेलन उन्होंने किया उसमें कई चीज़ें उन्होंने सामने रखी देश दुनिया के सामने। उससे आपको क्या लगता है कि उनकी क्या तैयारी है, क्या समझ है? क्योंकि उसमें महिलाओं के बारे में भी बातचीत है, शरिया के हिसाब से वो कर सकती हैं, ये भी रखा उन्होंने। अपने देश को, अपनी भूमि को दूसरे देशों के खिलाफ नहीं इस्तेमाल होने देने वाली बात कही उन्होंने। तो ये सारी चीज़ें क्या संकेत दे रही हैं?
एक बात तो यह है कि तालिबान इस वक्त Afghanistan पे ही नज़र रखना चाहता है, ये तो साफ है, क्योंकि उसको जिहाद एक्सपोर्ट करना, जो बिन लादेन वगैरह की ये था कि लड़ाई बाहर करना है, Afghanistan बेस बना के, उस पर Afghanistan बहुत कुछ खोया है, तालिबान भी बहुत कुछ खोया है, साफ है उनके लिए। तो ये बड़े बड़े मुल्क रूस के ख़िलाफ़, चीन के ख़िलाफ़, अमेरिका के ख़िलाफ़, हो सकता कि दूर समुंदर के उस पार बहुत दूर है, फिर भी हमला जब हुआ तो रोक नहीं पाई है। तो इसको देखते हुए मुझे नहीं लगता कि तालिबान इस वक्त अपना तालिबानी समझ दुनिया में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। ये सबक उनको सामूहिक रूप से मिला है, नहीं मिला मालूम मालूम नहीं है, पर सामयिक रूप से मिला है कि टेम्पररीली ये नहीं करेंगे। क्या जो कहते हैं ना, can leopard change its spots, वो देखनी पड़ेगी, क्योंकि जीन्स तो वही है जो पहले बार भी थी, पर कुछ सबक उनको मिला है, तो सबक से क्या करेंगे देखना पड़ेगा। तीसरी बात है, उनको मालूम है कि देश चलाने के लिए जो पार्श्ववर्ती देश हैं उनकी मदद चाहिए, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे ईरान हो, चाहे चीन हो, चाहे रूस हो। हम उस पर गिनती में नहीं आते कि हमारे कोई बॉर्डर है नहीं। इसके साथ उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान, ये भी उनकी पार्श्ववर्ती देश है, उनके साथ भी इनकी समझौता कुछ करनी पड़ेगी, नहीं तो देश नहीं चला पाएंगे। और इन लोगों को भी डर है कि अगर इस तरह के एक्सपोर्ट वहाँ से शुरू होता है उग्रवादी विचार, तो पाकिस्तान के लिए ख़तरा है, ईरान के लिए ख़तरा है, और उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान के लिए ख़तरा है, चीन के लिए भी ख़तरा है, क्योंकि शिनजियांग जो प्रोविंस है, प्रदेश है, सटा हुआ है, जिसका तक वाखन जो कॉरिडोर है उससे लिंक होता है, तो वो भी उनके लिए एक चैलेंज है।
जी। जो सटा हुआ सटा हुआ जो पूरा इलाका इलाका।
सबका एक स्टेक है Afghanistan को स्टेबलाइज करना, एक दूसरे के खिलाफ नहीं, पर सब मिल के इसको स्टेबलाइज करें।
जैसे हमें दिखाई दे रहा है कि अभी रूस और चीन, आ, पाकिस्तान काफ़ी इन्वॉल्व्ड हैं, इरान काफ़ी इन्वॉल्व्ड हैं, काफ़ी लगे हुए हैं, मतलब उन्होंने मैदान छोड़ा नहीं है।
ईरान।
भारत कहाँ है? भारत को आप कैसे देखते हैं इस पूरे पूरे परिप्रेक्ष्य में कि भारत क्या करेगा? क्योंकि भारत ने भी काफ़ी स्टेक लगाया था, प्रधानमंत्री ने तो वहाँ जो संसद थी उसका इनॉग्रेशन ही किया था, तो अब क्या भारत के लिए क्या?
देखिए, हमारा जो राजनीति इस पर रही है, कूटनीति करें, विदेश नीति कहें, राजनीति कहें, वो अमेरिका के साथ बहुत एक तरफा हमने अपने आप को जोड़ लिया था। तो हमें लगा था कि अमेरिका अभी भी जो कह रहा है शायद सही है, दो तीन साल रहेगा तो उस पर हम अपनी जगह फिर से बना के कुछ कर सकते हैं। तो ये तो हुआ नहीं है। और हम करीब करीब जो चीज़ें वहाँ हो रहा था, साफ है कि उसके बारे में हम वाकिफ़ नहीं थे। पिछले बार नॉर्दर्न अलायंस के साथ हम हमने भी जोड़ा जोड़े थे अपने आप को और इरान भी अपने आप को जोड़े थे। तो हमारी और इरान की इस पर बातचीत काफ़ी चलती थी और कुछ हद तक हमारा एक कोइंसिडेंस ऑफ व्यूज़ था कि एक साथ मिल के कुछ चीज़ें करते थे। तो अब जो है वो ख़त्म हो गया। इरान के साथ करीब करीब हम कोशिश तो किए हैं बातचीत करने की, फिर जाके जयशंकर गए थे, उनकी रईसी की जब उनकी प्रेसिडेंट की शपथ लेने की बात आई थी तब गए थे।
जयशंकर गए थे।
पर मुझे लगता है कि हम काफ़ी मैदान वहाँ छोड़ दिए हैं क्योंकि ईरान के साथ हमारा संबंध उस तरह नहीं रहा जो पहले था। तो ये सब देखते हुए हम इस वक्त जो है इस पिक्चर में नहीं है। अब रूस ने भी जब बुलाया था देशों को इसके बारे में बातचीत करने के तालिबान में, तब हमको नहीं बुलाया था, भारत को नहीं बुलाया था और सबको बुलाया था।
बात करने के लिए भारत को नहीं बुलाया।
तो हमारी इस वक्त वहाँ पर लगता है कि कोई गेम प्लान बचा नहीं है, कम at least for the time being. अगर वहाँ पर फिर से कोई नॉर्दर्न अलायंस जैसा खड़ा होता है, अब अहमद शाह मसूद की जो बेटा है तो वो अभी वहाँ पर कुछ करने की कोशिश कर रहा है। अमरुल्ला साले वहाँ पर पहुँच चुका है। पंजशीर सिर्फ एक जगह छोटी सी एक प्रदेश है जो अभी भी तालिबान के कब्ज़े में नहीं है, पर चारों ओर तालिबान की कब्जा है। तो ये क्या सर्वाइव हो सकता?
थोड़ा बहुत जलालाबाद में भी खबरें आई कि वहां पे भी प्रोटेस्ट हुआ।
हाँ, वो प्रोटेस्ट जो है वो तो अभी चलेगा, ऐसा नहीं कि प्रोटेस्ट और कहीं नहीं होगा, सिर्फ जलालाबाद में होगा। प्रोटेस्ट होना और सामरिक रूप से एक जगह पर कब्जा रखना अलग बात है। तो अभी लगता है पंजशीर यहाँ पर पहले भी नॉर्दर्न अलायंस की एक कब्जा था और यहाँ पर काफ़ी शिया लोग भी हैं, हज़ारा जो है वहाँ पर है काफ़ी। तो ये देखते हुए लगता है कि पंजशीर अभी भी पूरी तरह से तालिबान के कब्ज़े में नहीं है। ज़्यादातर वो जगह प्रदेश में उनकी कब्ज़ा है, कुछ जगहों पर तालिबान लगता है कि कब्ज़ा कर, कर रहा है धीरे धीरे। पंजशीर में अभी लगता है कि कुछ रेजिस्टेंस है।
पर क्या वो इस तरह से सरवाइव कर पाएगा, बहुत बड़ा सवाल है। मुझे नहीं लगता उस बिना कोई लागवा देशों की कोई रूट नहीं है जहाँ कहीं पहुँचने का। मुझे लगता बहुत ज़्यादा वहाँ से रेजिस्टेंस फैल पाएगी और अगर हम उस पर दांव लगाते हैं तो मेरे ख्याल से ये भी हमारे लिए सही नहीं होगा। लगता है कि हम अब कोशिश कर रहे हैं किस तरह से अब बात बातचीत शुरू करें, इरान के ज़रिए और किसी के ज़रिए शुरू करें बातचीत की, ये हम सोच रहे हैं इस वक्त।
तालिबान से बातचीत हमारी शुरू हो।
पर हमारा राजनीति काफ़ी इसमें बैकवर्ड रहा है, क्योंकि अब जब सोच रहे हैं टाइम जो है गुजर चुकी है। तो मेरे ख्याल से पहले से जिसको कहते टी लीव्स, टी लीव्स गिनना, रीड द टी लीव्स, जिसे कहते हैं टी लीव्स को रीड करने की हमारी क्षमता इस वक्त फॉरेन मिनिस्ट्री में है नहीं, एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री में है नहीं।
जी। तैयारी करनी चाहिए थी। हम्म।
यही हमें देखने को इस वक्त मिल रहा है।
Afghanistan लंबे समय तक चर्चा में रहेगा और मुझे लगता है कि हमारी आपकी बातचीत भी इस पे बनी रहेगी। बहुत ज़रूरी है एक पैनी नज़र बनाए रखना कि क्या चल रहा है, क्योंकि निश्चित तौर पे ये पूरे पूरे इलाके को प्रभावित करेगा। शुक्रिया।